और इस वक्त हम आपके सामने बिहार की 40 सीटों का opinion poll रखने जा रहे हैं। बिहार की बात करें तो 2019 के लोकसभा चुनाव में यहां NDA को तिरपन दशमलव दो पांच प्रतिशत वोट मिला था और महागठबंधन को तीस दशमलव सात छह प्रतिशत वोट मिले थे। लेफ्ट वहां चुनाव लड़ता है उसको दो दशमलव दो एक परसेंट वोट मिला था। लेकिन ये 40 सीटें जो 40 की 40 इस वक्त आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये अगर आज चुनाव हो जाए तो किस पार्टी को कितनी मिलेंगी या किस गठबंधन को कितनी मिलेंगी, ऊपर आप NDA और इंडिया गठबंधन दोनों की टैली देखते रहिएगा, क्योंकि आपके सामने अब हम बिहार की इन 40 सीटों का opinion poll रखने जा रहे हैं और हमने बिहार को कई क्षेत्रों में डिवाइड करके, बांट करके आपके सामने इन सीटों को रखने की तैयारी की है। सबसे पहले उत्तर बिहार, उत्तर बिहार की ये सीटें जो हैं आपके सामने हम आएंगी और ये सारी सीटें आपको अलग से हम पहले दिखा दें, उसके बाद अलग अलग हम बात करेंगे। सभी 40 सीटें जिसमें NDA को मिल सकती हैं 35 सीटें। NDA मतलब भारतीय जनता पार्टी, जेडीयू साथ में यानी नीतीश कुमार, चिराग पासवान की पार्टी उसमें है, चिराग पासवान के चाचा जी की पार्टी उसमें शामिल है और इसके अलावा हम पार्टी भी इसमें आपको शामिल दिखाई देगी। 35 NDA, 5 इंडिया गठबंधन। प्राची,
देखिए 2019 में आंकड़ा उनतालीस का था, सत्रह सत्रह सीटों पर जेडीयू और BJP लड़े थे, छह सीटें एलजेपी को मिली थी, जिसमें से सत्रह सीटें BJP ने जीती थी, सोलह सीटें जेडीयू ने जीती थी। उनतालीस का आंकड़ा था, अब ये पैंतीस का हो रहा है, यानी एक दो सीटों का नुकसान यहां पर NDA को होता हुआ नजर आ रहा है। और अगर आप सीटों सीटों के वाइज बात करेंगे, आप रीजन वाइज बात करेंगे, तो हम सबसे पहले नॉर्थ रीजन की बात कर लेते हैं। वाल्मीकि नगर, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, शिवहर, सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, वैशाली, हाजीपुर, सारण, यहां तक आपको NDA NDA नजर आएगा, यानी भगवा रंग नजर आएगा। एक सीवान ऐसी सीट नजर आ रही है जहां पर आपको हरी बत्ती जलती हुई नजर आ रही है, यानी यहां इंडिया गठबंधन की मौजूदगी है। ये सीट आरजेडी के खाते में जा सकती है। इसके बाद महाराजगंज, गोपालगंज, ये भी पूरा का पूरा आपको भगवा रंग में रंगा हुआ नजर आ रहा होगा।
2019 में अगर आप बात करेंगे, केवल एक किशनगंज की सीट छोड़ दीजिए जो कांग्रेस पार्टी ने जीती थी 2019 के चुनाव में, बाकी उनतालीस सीटें 40 में से NDA ने स्वीप की थी। और इस वक्त भी कॉम्बिनेशन वही है जो 19 का था, जेडीयू और BJP एक साथ, इस बार भी एक साथ हैं। इस बीच में नीतीश कुमार भले ही चले गए थे, लेकिन 24 के चुनाव से एन पहले वो वापस आ चुके हैं। चिराग पासवान और उनके चाचा इस बार दो धड़ों में बटे हुए हैं, लेकिन उस वक्त रामविलास पासवान की एक पार्टी थी जिसको छह सीटें मिली थी। अब की बार लेकिन आप देखेंगे सिवान की सीट पहले हम लोग चर्चा कर लें, जो ये एक सीट उत्तर बिहार में अगर आप डालें तो वहां से जाती हुई दिखाई दे रही है इंडिया गठबंधन को। बाकी सारी सीटों पर BJP, जेडीयू और उनके गठबंधन के साथी जीत हासिल कर सकते हैं। आज का माहौल ये कह रहा है बिहार का। हमारे साथ मेहमान बने हुए हैं, आपका परिचय करवा दें। प्रोफेसर संगीत रागी स्टूडियो में हमारे साथ हैं। प्रोफेसर साहब बहुत स्वागत है आपका। हमारे साथ आरती टिकू सिंह है आज आपके साथ इस opinion poll की चर्चा में। आरती जी आपका बहुत स्वागत है। समीर चौगांवकर साहब समीर चौगांवकर जिनको डेटा हर राज्य का, हर स्टेट का रटा हुआ है, उनकी जबान पर है। समीर जी बहुत स्वागत आपका भी। विजय त्रिवेदी जी का अनुभव आपके सामने आज होगा इस ओपिनियन पोल में। विजय जी बहुत स्वागत आपका। और हमारे साथ संजीव श्रीवास्तव जी हैं, जिनकी राय, जिनकी ओपिनियन आप हर वक्त सुनते हैं। और मैं तो ये कहूंगा कि संजीव जी वो बात बोल देते हैं जो हर किसी के दिल में होती है। सर बहुत स्वागत है आपका भी। तो बिहार में हमें यह दिखाई दे रहा है कि 2019 की तुलना में चार सीटों का नुकसान हो सकता है और इसकी सबसे बड़ी वजह प्राची यह है कि आरजेडी यानी कि तेजस्वी यादव, लालू यादव, जिनका खाता भी पिछली बार नहीं खुला था, वो इस बार सीटें जीत रहे हैं।
बिल्कुल उनकी मौजूदगी जो है वो नजर आ रही है। देखिए, किशनगंज की एक सीट थी जो कांग्रेस ने पिछली बार जीती थी और कहीं पर भी हरा रंग पिछली बार नजर नहीं आया था, लेकिन इस बार सिवान हो, खगड़िया हो, बांका हो, नवादा हो, यहां पर मौजूदगी नजर आ रही है और ये मौजूदगी आरजेडी की नजर आ रही है। जब से जेडीयू आरजेडी से अलग हुई है तभी से तेजस्वी यादव मुखरता के साथ हमला बोलते हुए नजर आते हैं और उसका फायदा होता हुआ नजर भी आ रहा है।
अब देखिए, सबसे स्वाभाविक सवाल इसमें यह है कि ये जो चार सीटों का नुकसान हो रहा है ये किसके खाते में से हो रहा है? ये सीटें आरजेडी जो जीत रही है इस बार चार सीटें, ये BJP के खाते से जीत रही है या जेडीयू के खाते से? तो हम ये सस्पेंस खत्म कर देते हैं आपके लिए। BJP, ये ओपिनियन पोल ये ये आ, आ, सामने तस्वीर रख करके किया गया है कि BJP और जेडीयू सत्रह सत्रह सीटें पिछली बार लड़े थे, उतनी सीटें इस बार अगर लड़ेंगे गठबंधन में, तो ये सारी सीटें जो कम हो रही हैं, समीर जी जेडीयू की कम हो रही हैं, वजह आप बताइए।
मुझे लग रहा है कि नीतीश कुमार की लोकप्रियता में बहुत ज़्यादा गिरावट आई है। नीतीश कुमार जिस हिसाब से बार बार पलटी मारी है बिहार के अंदर, कभी लालू प्रसाद के चले गए, फिर नीतीश कुमार के लालू को छोड़कर वापस भारतीय जनता पार्टी के साथ आ गए। मुझे लग रहा है उनका जो कुर्मी कोयरी वोट बैंक था और जो महादलित वोट बैंक नीतीश कुमार के साथ जुड़ा हुआ था, वो उसमें से एक बड़ा मुस्लिम वोट बैंक जो है वो आरजेडी के पास जा रहा है, क्योंकि अब भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ने के बाद नीतीश कुमार की जो सेकुलर छवि थी और एक मुस्लिम वोट का एक हिस्सा उनके साथ जुड़ा था, वह पूरा का पूरा आरजेडी के पास शिफ्ट हो रहा है। और महादलित का जो वोट बैंक है उसमें भी कुछ टूट नीतीश कुमार के साथ हो रही है।
एक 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 करके सर, आप कह रहे हैं मुसल, मुसलमान इस बार नीतीश कुमार से थोड़ा दूर जा रहे हैं,
पूरा पूरा दूर जा रहा है। नीतीश कुमार के जो सेकुलर छवि के कारण नीतीश कुमार का जो मुस्लिम वोट बैंक था वह पूरा का पूरा भारतीय जनता पार्टी के साथ NDA में नीतीश कुमार के जाने के बाद पूरा वो आरजेडी के पास जा रहा है।
प्रोफेसर साहब,
मैं इससे पार्टली सहमत हूँ, लेकिन मुझे जो आप नवादा का सीट आप दिखा रहे हैं, मुझे अभी भी शक है कि नवादा की सीट जो है वो जो NDA गठबंधन जो है वो हार जाएगी। नवादा और खगड़िया, मुझे नहीं लगता है कि ये दो सीटें ऐसी हैं जो भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन यहाँ हारने जा रही है।
खगड़िया भी वजह
वजह इसलिए क्योंकि सोशल कोएलिशन जो है वो सपोर्ट करता है NDA को।
जहां तक बांका का, मुझे लगता है सिवान और एक किशनगंज दो ऐसी सीटें हैं जहां पर मुझे लगता है कि हो सकता है कि वो जीत जाए, लेकिन इसके अतिरिक्त मुझे लगता है खगड़िया, बांका और नवादा, ये तीनों सीटें जो है वो भारतीय जनता पार्टी गठबंधन को ही जाने वाला है।
सिवान तो वैसे भी शहाबुद्दीन का गढ़ रहा है एक समय,
हाँ,
सिवान तो
आरजेडी का गढ़ रहा है, तो सिवान के जीतने की संभावना है वहां पर, सिवान आरजेडी जीत सकती है वहां पर।
मैं किशन, इसलिए मैंने कहा कि सिवान और किशनगंज, किशनगंज और सिवान, ये दो ऐसी सीटें हैं जहां जिसकी संभावना है वहां कांटे का टक्कर है। और किशनगंज में कांग्रेस फैक्टर कितना, ये वैसी फैक्टर कितना काम करती है इस पर भी देखना पड़ता है, कितना पोलराइज होता है, ये स्प्लिट कितना वोट करता है, इस पर डिपेंड करता है।
लेकिन वो तो सर सीमांचल में है ना केवल उनका प्रभाव, तो
हाँ, सीमांचल में
सीमांचल, मैं
और तो कहीं नहीं।
किशनगंज वो तो एक तरफा कांग्रेस का है,
किशनगंज, किशन, किशनगंज सीमांचल
किशनगंज में ही है।
किशन
नहीं है
किशनगंज सिवान
किशनगंज तो वहीं आ गया ना
ना, वो उसी का,
सीमांचल में है।
सीमांचल में।
उसी का हिस्सा है, सीमांचल का ही हिस्सा है वो।
ठीक। अच्छा, चूंकि हमारे साथ बिहार को क्षेत्र, बिहार के अलग अलग क्षेत्रों को, सीटों को समझने वाले मेहमान इस वक्त मौजूद हैं। प्राची, हम लोग अगर एक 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 क्षेत्र के हिसाब से अगर चलें तो अब और बात हो जाएगी। जनरल बात हम लोग ओवरऑल बिहार की भी करते रहेंगे। नॉर्थ बिहार की सीटें हम लोग दिखा देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, आइए इन सीटों की बात कर लेते हैं।
नॉर्थ उत्तर बिहार की ग्यारह सीटें। प्राची,
उत्तर बिहार में 12 सीटें हैं। वाल्मीकि नगर, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, शिवहर, सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, वैशाली, हाजीपुर, सारण, सिवान, महाराजगंज, गोपालगंज, ये सीटें आपके सामने यहां तक खुली हुई हैं। और जैसा हम चर्चा कर रहे थे कि यहां जितनी भी नॉर्थ बिहार की सीटें हैं, 12 सीटें, इसमें से सिर्फ एक सीट है सिवान की, जो कि शहाबुद्दीन की वजह से चर्चा में रहती है। हालांकि पिछली बार उनकी पत्नी को टिकट दिया गया था आरजेडी की तरफ से, लेकिन सिवान सीट जीत नहीं पाया था आरजेडी के कैंडिडेट। लेकिन इस बार ऐसा लग रहा है कि सिवान सीट पर जो मुस्लिम वोट कंसोलिडेट होने की बात कही जा रही है, उसका असर कहीं ना कहीं पड़ेगा और ये सीट इस बार आरजेडी के खाते में जा रही है।
विजय जी,
हाजीपुर की सीट पर अभी हमें फिर से कंसंट्रेट करना पड़ेगा, क्योंकि हाजीपुर की सीट जो है पासवान साहब की सीट है, रामविलास पासवान की सीट है, और अभी जो है चाचा भतीजा दोनों अलग अलग हैं। अभी शाम तक तो मुझे नहीं पता पड़ा कि
अब लगभग लगभग सर
नहीं, मैं
पशुपति
तय है कि अब चिराग पासवान लड़ेंगे,
नहीं
नहीं,
ऐसा है?
चिराग पासवान
चिराग पासवान लड़ेंगे की बात नहीं कर रहा हूँ, चिराग पासवान तो लड़ेंगे, लेकिन पशुपतिनाथ पारस उनके साथ जाएंगे कि नहीं जाएंगे,
नहीं, मैं
एनडीए में जाएंगे,
या
नहीं, उन्होंने कह दिया मैं एनडीए में रहूंगा।
एनडीए में रहेंगे, लेकिन फिर जी
नहीं, लेकिन साथ में मैं ये भी जिक्र कर देना चाहता हूं। देखिए, जो पासवान वोट है वो मूलतः चिराग के साथ है, पशुपतिनाथ के साथ वोट नहीं है, उनके साथ नहीं, वो नेता हैं, लेकिन वोट जो है वो चिराग के साथ है।
नहीं वो ठीक है, चिराग पासवान के साथ है, नहीं है।
और चिराग ने बहुत रैलियां
वो तो
जो चाचा है वही भतीजा है, जो भतीजा है वही चाचा है।
की है बिहार में।
वही चाचा है। वैसे रागी साहब ठीक कह रहे हैं, अब आज उनको पता पड़ा है कि पशुपतिनाथ पारस जो है पासवान के वो नहीं है उत्तराधिकारी, चिराग पासवान है। तीन साल से वो चिराग पासवान के बजाय पशुपतिनाथ पारस के साथ थे, वो अलग इशू है।
जी हाँ,
लेकिन मैं कह रहा हूँ कि यदि पशुपतिनाथ पारस जाते हैं तो थोड़ा सा वो असर डाल सकते हैं, फिर भी चिराग पासवान की सीट हाजीपुर को माना जाना।
मैं आपको सुनवा देता हूं पशु पशुपतिनाथ पारस ने क्या कहा है, दुविधा ही खत्म हो जाएगी हमारी।
जी।
सुनवा दीजिए।
जो हमारे पार्लियामेंट्री बोर्ड के मेंबर थे, उनका फैसला आया कि जब तक विधिवत भाजपा का लिस्ट प्रसारित नहीं होता है तब तक हमारा आग्रह है, हमारी पार्टी के लोगों का आग्रह है माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से, माननीय प्रधानमंत्री जी से, माननीय गृह मंत्री जी से कि हमारी पार्टी के जो हम पांच सांसद हैं पुनः अपने फैसला पर विचार करें और जब तक विधिवत लिस्ट की घोषणा नहीं होती है तब तक हम लोग उस लिस्ट का इंतजार करेंगे। घोषणा के बाद यदि हमको उचित सम्मान नहीं दिया गया तो हमारी पार्टी और हम लोग स्वतंत्र हैं, हमारा दरवाजा खुला हुआ, कहीं भी जाने के लिए हम।
वही बात वो कर रहे हैं, अभी भी वो उनके साथ जाने के लिए
तो सुर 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 बिगड़े हुए हैं।
इसीलिए मैंने हाजीपुर सीट का जिक्र किया है कि वो किस तरह से है, लेकिन फिर भी मैं मानता हूँ चिराग यदि दोनों भी लड़ेंगे तब भी चिराग पासवान ज़्यादा मजबूत उम्मीदवार है। ये अलग बात है कि भारतीय जनता पार्टी को अब दो साल बाद लगा है कि चिराग पासवान ही उत्तराधिकारी हैं, वैसे पांच सीटों के साथ वो उनके साथ ही थे सरकार में,
चलिए ठीक है, और इस पर
नहीं, कुछ राज ऐसे हैं जो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। <laughs>
जी प्राची,
आरती जी, आपका आंकलन क्या कह रहा है?
देखिए, बिहार का जो आपने 2019 का अकाउंट दिखाया और आप कह रहे हैं कि चार पांच सीट जो है जेडीयू के खाते से जा रही है, तो सबसे बड़ा इंडिकेटर तो यही दिखता है कि नीतीश जी की पॉपुलैरिटी में कमी आई है, लेकिन बिहार की जन
इतना इतना ऐड कर दूं, इसमें जेडीयू और एलजेपी दोनों की कम हो रही है, एलजेपी
दोनों की कम
दोनों की कम, ठीक, मतलब रीजनल पार्टीज अगर आप उसी को देखें तो रीजनल पार्टीज में जो लोगों का विश्वास है वो नहीं देख पा रहे हैं कि रीजनल पार्टीज इस इलेक्शन के लिए, खासकर लोकसभा इलेक्शन में हमेशा जो वोटर है वो बड़ी पिक्चर देखता है, नेशनल पिक्चर देखता है, और जो कॉम्बिनेशन जेडीयू और BJP का रहा है वो पॉपुलर रहा है, नेशनल लेवल पे लगातार रहा है, और वही हम देख रहे हैं कि जो आपके नंबर्स दिखा रहे हैं चार पांच सीटों के बगैर स्वीप कर रहा है ये जो गठबंधन है जेडीयू और BJP का, तो क्लियर है कि कॉन्फिडेंस प्राइम मिनिस्टर मोदी की लीडरशिप में है, और दूसरा ये कि INDIA Alliance का कोई ऐसा चेहरा नहीं है जिसमें लोग अपना विश्वास दिखा पाए।
की भी कम हो रही है।
बहुत साफ बात है कि लोकसभा इलेक्शन में जो असेंबली इलेक्शंस के जो पैटर्न्स होते हैं वो नहीं देखेंगे।
संजीव जी, आ, आ, आप सहमत हैं इस सर्वे के नतीजों से? चार सीटों का नुकसान NDA को, आरजेडी पिछली बार जीरो पर थी, इस बार चार पर पहुंच रही है, जेडीयू की सीटें कम हो रही हैं और
आपके अनुसार पांच, आपके आंकड़ों के अनुसार पांच सीटें।
पांच सीटें।
पा, पांच पांच सीटें, और जेडीयू और एलजेपी दोनों की सीटें कम हो रही हैं।
पांच सीटें।
जी, मैं काफी हद तक सहमत हूँ। ये एक ट्रेंड तो दिखा रहा है कि पिछली बार के मुकाबले NDA अब की बार कमजोर होगा, और उसका सिर्फ ये कारण नहीं है कि इस बार मुस्लिम वोट कंसोलिडेट हो जाएगा आरजेडी के साथ या नीतीश के खिलाफ हो जाएगा। नीतीश तो करीब दो दशक से BJP के साथ है, लेकिन जब तक उनकी छवि सुशासन बाबू की थी, जब तक उनकी छवि थी कि वो सबको साथ लेके चलते हैं और बिहार में एक अलग एक्स फैक्टर है उनका और लालू और उनकी पॉलिटिक्स से लोग दुखी थे, तो उस सबका लाभ जेडीयू को भी वोट मिलता था। अब जेडीयू और नीतीश कुमार की विश्वसनीयता बहुत कम हो गई है। मैं ये तो नहीं कह रहा बिल्कुल खत्म हो गई है, लेकिन मतलब अब अब नीतीश कुमार को कोई सीरियसली नहीं लेता, संजीदगी से नहीं लेता, तो वो नीतीश कुमार को जो सीटें मिलेंगी या जेडीयू को जो सीटें मिलेंगी वो भी लार्जली इसलिए मिलेंगी कि वो BJP पर पिगी बैक कर रहे हैं, उनके कंधे पे राइड कर रहे हैं।
मैं संजीव जी साहब, मैं रोक रहा हूं आपको, यही आपसे कहने वाला था। आपने कहा कि नीतीश कुमार की विश्वसनीयता कम हो गई है, जिस सीट पर जेडीयू का उम्मीदवार खड़ा होगा, वोटर तो ये जानता है ना वोट तो मेरा मोदी के लिए।
देखिए, वोट मोदी के लिए, तभी तो आपको opinion poll पैंतीस सीट दे रहा है चालीस में से, लेकिन जो मैक्स परफॉर्मेंस थी हंड्रेड परसेंट के करीब, नाइन्टी फाइव परसेंट, नाइन्टी परसेंट पिछली बार चालीस में से एक ही गई थी, वो माहौल बदल रहा है जमीन पे। एक तो जैसे आपने खुद ने कहा, एक तो महादलित भी थोड़ा सा उहापोह में है, नीतीश कुमार की कॉन्स्टिट्यूएंसी छिन्न भिन्न पड़ी हुई है, ठीक है, वोट मोदी को है, उधर आपने तीन साल तक मतलब जैसे कहीं शिंदे कहीं शिवपाल को एनकरेज कर दो या पशुपतिनाथ को बढ़ा के, तो क्या ये सारी बातें आप बहुत शॉर्ट टर्म गेम खेलते हैं पॉलिटिकली, अपने को बहुत सियाना समझते हुए, लेकिन जब क्रंच का मौका आता है एकदम तो उसका थोड़ा बहुत नुकसान भी झेलना पड़ता है, तो वो BJP भी झेलेगी इस बार, ऐसा लगता है बिहार में।
जी प्रोफेसर साहब सहमत नहीं है आपसे? प्रोफेसर साहब,
मुझे नहीं लगता है कि महादलित जो वोट है वो भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन से इतर जाने वाली है। और मैं मेरा तो अपना आकलन ये था कि यदि भारतीय जनता पार्टी अकेले भी लड़ती अकेले भी लड़ती तो 23 से 24 24 25 सीटें उसे बिल्कुल आती। इसलिए जो कुछ भी नुकसान हो रहा है वो जो है वो जेडीयू के कारण नुकसान हो रहा है। और मैं इस बात से सहमत हूँ कि जेडीयू का जो नुकसान है वो इस कारण नहीं नुकसान है क्योंकि महादलित और ओबीसी का जो वोट बैंक था जो भारतीय जनता पार्टी के साथ आया था वो बिखर रहा है या वो छिटक करके कहीं और जा रहा है, क्योंकि तीसरा उनके पास कोई विकल्प नहीं है। सबसे ज़्यादा लालू के राज में जो प्रताड़ित किए गए थे वे महादलित थे और इसी को जो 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 नीतीश कुमार ने इसका प्रयोग किया था, जिसके कारण वो एक बिहार की राजनीति में अपराजेय जैसे कहीं न तीसरे ध्रुव के रूप में अपराजेय जैसे लग रहे थे। तो जो भी कुछ उसे घाटा हो रहा है वो मुस्लिम वोटों के छिटकने के कारण ही हो रहा है, क्योंकि मुस्लिमों को अब ये लगने लगा है कि ये ये जो अब नीतीश कुमार हैं वो नीतीश कुमार नहीं रह गए हैं, ये भारतीय जनता पार्टी के साथ पूरी तरह से उसमें विलीन हो गए हैं। आज की स्थिति यही है।
यही
देखिए, हम रीजन वाइज बात कर रहे हैं, छोटा सा कमेंट कर दीजिए, फिर मिथिलांचल की बात करेंगे।
एक एक लाइन, एक हाँ मैं एक छोटा सा कमेंट करूँ। मैं प्रोफेसर साहब की बात से सहमत हूँ कि BJP अकेले भी लड़ती तो 20 22 23 सीटें आ सकती थी, लेकिन लाइबिलिटी के तौर पर नीतीश कुमार हैं जो NDA की सबसे कमजोर कड़ी है, और जितनी सीटें NDA में जेडीयू की आएगी उसमें नहीं, मैं दूसरी बात कह रहा हूँ कि जे
नहीं नहीं देखिए लाइबिलिटी तो आप टोन में मार रहे हैं विजय जी, ताकि लग रहे हैं कि अभी भी छिटक करके बाहर निकल जाए, निकलेंगे नहीं वो।
नहीं निकलेंगे नहीं, जेडीयू की जितनी सीटें निकलेंगी वो BJP की वजह से ज़्यादा निकल सकती हैं, क्योंकि जो पूर्वी जीत सकते हैं, हाँ मतलब जीतने का मतलब।
निकल सकती है मतलब जीत सकते हैं।
लेकिन नीतीश कुमार का जो मुस्लिम वोट था वो तो 100 परसेंट नहीं तो 90 परसेंट चला ही जाएगा तेजस्वी के साथ, और कुछ और जो वोट है कुर्मी के अलावा वो भी तेजस्वी के साथ जा सकता है।
अगर BJP अगर BJP अकेले
देखिए
उसकी दो वजह है, एक
लड़ती
सरोज जी, मैं
नीतीश,
सर, सर एक बार मिथिलांचल देख लें फिर बात करते हैं मिथिलांचल पर।
बाईस सीटें मिल जाती, मिल जाती।
सर आता हूं संजीव जी,
आइए मिथिलांचल की मिथिलांचल की नौ सीटों की बात कर लेते हैं और ये नौ सीटें आपके सामने हम रख रहे हैं। दरभंगा, मधुबनी, झंझारपुर, उजियारपुर, सुपौल, मधेपुरा, बेगूसराय और इसके बाद आप देखिए खगड़िया। यहां पर आपको जरूर नजर आ रहा होगा कि ये सीट इंडिया के खाते में जा रही है, यानी गठबंधन के खाते में जा रही है। इसके बाद समस्तीपुर, यहां तक अगर, अगर आप देखेंगे मिथिलांचल की सीटों को तो एक सीट पर आपको केवल आरजेडी की मौजूदगी नजर आ रही है, यानी कि इंडिया गठबंधन की मौजूदगी नजर आ रही है।
थोड़ा ज़्यादा वोट ज़्यादा है यहाँ, इस कारण से ऐसा है।
बाकी सभी सीटों पर आपको BJP यानी कि NDA की जो मौजूदगी है वो नजर आएगी।
आरती जी।
बिल्कुल, मुझे लग रहा है, मैंने जैसे कि कहा कि इस इलेक्शन में आप मुस्लिम वोट बैंक की बात करें, आप दलित्स की बात करें, कुर्मी की बात करें, लेकिन ज़्यादातर जो मुझे समझ आया ग्राउंड पे जनरली एज अ रिपोर्टर जितना भी मैंने जितने भी इलेक्शंस कवर किए हैं, मुझे ये समझ आया है कि इस देश की जो जनता है लोकसभा इलेक्शंस में बिल्कुल अलग पर्सपेक्टिव से वोट करती है। ये दलित, मुस्लिम वोट बैंक, इनफैक्ट मैं कहूँगी कि मुस्लिम वोट बैंक भी स्प्लिट होगा, पसमानदा वोट भी जाएगा BJP को, कहीं ना कहीं छोटे छोटे पॉकेट्स में जाएगा।
हाँ मम्मा को जल्दी ही भेज देना, छः बजे से प्रोग्राम है साढ़े
और इसलिए मुझे ये विश्वास नहीं है कि ये जो पांच सीट्स का आप दिखा रहे इंडिया INDIA Alliance को, हो सकता है कि इसमें भी कोई बदलाव आए। बट जनरली मेरा मानना है कि बिहार जो है NDA लगभग जो आपका नंबर है वो मिलेगा।
देखिए चुनाव में सीटें बढ़े या उतनी आए जितनी जितनी पिछली बार थी, इसके लिए तो BJP ने जो ताला मार के और सील मार के दरवाजा बंद कर दिया था नीतीश कुमार के लिए, वो खोल दिया ना दोबारा।
मैं छुड़ा लूंगा आपकी ऐसा
तो नीतीश कुमार को आप लाइबिलिटी तो नहीं कह सकते,
नहीं नहीं, मुझे लगता है कि इनफैक्ट नहीं नहीं नीतीश कुमार, नीतीश नहीं नहीं नीतीश कुमार मुझे लगता है कि
मैं इसमें जोड़ना चाहूंगा।
उससे दस सीटें बढ़ रही हैं ना,
हाँ थोड़ा जो जो थोड़ा बहुत मैं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत जो फ़ायदा होने वाला है नीतीश कुमार से वो मिल रहा है।
बढ़ रही है बिल्कुल।
लेकिन नीतीश कुमार को ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है आ, ये गठबंधन, NDA गठबंधन में होने से, क्योंकि अपने आप में नीतीश कुमार लोकसभा में इतनी सीटें
एक ऑर्गेनाइजेशन
आज अगर आज अगर
मैं सौरभ सर मैं
लेकर नहीं आ सकते।
नीतीश कुमार फर्ज कर लें
सौरभ सौरभ
जोड़ना चाहता हूँ,
उधर ही होते, उधर ही होते तो कुछ नहीं
जी
सौरभ सर मैं एक लाइन जोड़ देता हूँ उसमें।
मिलता।
मेरा है कि ना, देखिए भारतीय जनता
तब वो ज़्यादा सीटें जीतते।
सौरभ जी
पार्टी बिहार में बिना नीतीश कुमार के भी बहुत बेहतर प्रदर्शन करती है। आप 2014 के चुनाव देख सकते हो, जब नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं थे, भारतीय जनता पार्टी बाईस सीटों पर जीती थी और नीतीश कुमार अपने दम पर लड़े तो दो सीटों पर सिमट कर रह गए थे बिहार के अंदर।
हाँ हाँ।
तो मुझे लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी
सर मैं कह रहा हूं अगर अगर आप आप जो कह रहे हैं इतना इत, BJP का इत, पास इतना कॉन्फिडेंस है तो जेडीयू की क्या जरूरत है?
लेकिन
लड़ लेते
नहीं सौरभ, यदि नीतीश
भारतीय जनता,
बत्तीस सीटें पैंतीस
कुमार उधर होते,
ये भारतीय जनता पार्टी
सीटें लड़ लेते।
मैं देखिए नहीं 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 नहीं।
जानती है कि भाई हम ज्यादा सीट जीत सकते हैं, लेकिन जो NDA के पॉइंट ऑफ व्यू से कि परसेप्शन के हिसाब से
नहीं नहीं सौरभ, नीतीश कुमार अगर आरजेडी के
समीर जी
कि नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन के अंदर
साथ होते तो ये 2020 होता नंबर।
जी
समीर जी
नहीं, उसका रीजन क्या है सर?
नीतीश कुमार यदि आरजेडी के साथ होते तो ये नंबर 2020 होता, NDA
मतलब नीतीश कुमार
समीर
बात नंबर
20 इंडिया
समीर
अगर उस
से ज्यादा
20।
जी
परसेप्शन का सर, इंडिया
तरफ चले जाते।
मैं मैं मैं
गठबंधन का कन्वीनर नीतीश कुमार बन जाते हैं।
अरे एक बार रागी जी फिर संजीव जी, रागी जी।
देखिए देखिए युद्ध में जाते वक्त कई बार जो है ना भगवान कृष्ण जो है वो कर्ण के पास भी गए थे ताकि कर्ण जब इधर आ जाए तो सारा सारा युद्ध ही दुर्योधन लड़ना बंद कर देगा।
हाँ वो बिल्कुल ठीक है, Do agree
नहीं, उन्होंने रश्मि रथी में कहा देखो तुम इधर आ जाते हो तो दुर्योधन तुम्हारी ही दुष्टता के कारण ये लड़ने के लिए तैयार है, तो वो दुष्टता कर ही रहा है इसलिए तो क्योंकि तुम उसके साथ हो, तुम इधर आ जाओ तो देखो सारा पार्ट। नीतीश कुमार के आने के बाद से इंडिया इंडिक इंडिया गठबंधन जो है वो एक ढंग से बिखर सा गया है, उसको समझ में नहीं आ रहा है कि उसकी दूरी क्या है। आपने नरेंद्र मोदी और अमित शाह जी ने वो जो दूरी थी उसी को बर्बाद कर दिया।
उसे तो
अब नतीजा ये है कि कोई भी उसका दूरी बनने लायक बचा नहीं है। तो ये जो परसेप्शन की लड़ाई थी होती है राजनीति में, ये बहुत महत्वपूर्ण होती है। और दूसरी बात, एक हम हाइजीन फैक्टर बोलते हैं, और हाइजीन फैक्टर ये है कि मैं बार बार कहता हूं कि आप ब्रश करते हैं, यदि नहीं ब्रश करेंगे तो आप आपके दांत गल सकते हैं, लेकिन ब्रश कर देंगे तो आपके मसूड़ों का राज जो आता है ना, जगह बहुत चमकीला हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। तो इससे घाटा जरूर थोड़ा बहुत हो रहा है, लेकिन आप ध्यान रखिएगा कि यदि नीतीश नहीं होते तो गठबंधन के बाद भारतीय जनता पार्टी 25 सीटों तक जा सकती थी, लेकिन वो 35 सीटें, 10 सीटों का जो है वो कम से कम साथ आ रहा है NDA गठबंधन के साथ, ये बहुत महत्वपूर्ण है।
वही मैं कह रहा हूँ ना।
यानी जेडीयू को खुद तो नुकसान हो रहा है, NDA में आकर NDA का फायदा जरूर जेडीयू कर रही है।
बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए बिहार की स्थिति तो यह है, इस वक्त एक खबर पश्चिम बंगाल से भी सामने आ रही है, बिहार की बाकी सीटों की भी चर्चा करेंगे।